नमस्कार दोस्तों, I S P C zone में आप सबों का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं सोनू कुमार। दोस्तों, आज हम लोग यहाँ पे आधुनिक भारत का इतिहास को पढ़ने वाले हैं। यह आधुनिक भारत का इतिहास एक ऐसा सब्जेक्ट है, चाहे वो UPSC का एग्जाम हो, चाहे वो UPPSC का एग्जाम हो, चाहे वो BPSC का एग्जाम हो, रेलवेज़ का हो, बैंकिंग का हो या एसएससी का हो, या स्टेट लेवल पे जितने भी एग्जाम होते हैं, वहाँ पे आधुनिक भारत का इतिहास से सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इसलिए आधुनिक भारत का इतिहास जो है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है, तो आप इसे ज़रूर पढ़िए। और इससे पहले यानी आज से पहले आप लोगों ने यदि आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ा भी है या नहीं भी पढ़ा है तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि यहाँ से यदि आप आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ते हैं तो आपका फ्यूचर में कभी भी आधुनिक भारत के इतिहास से एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, ये मेरा गारंटी है। और यदि आप बहुत सारे पैसे भी यदि खर्च कर दिए हैं आधुनिक भारत के इतिहास को पढ़ने में, फिर भी आप यदि यहाँ से पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि इतने व्यवस्थित तरीके से और इतने अच्छे तरीके से मैंने वहाँ भी नहीं पढ़ा था जहाँ मैंने इतने पैसे खर्च कर दिए हैं। तो इसलिए जो है यह वीडियो आप ज़रूर एक बार देखिए, और यदि आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों से, ताकि उनको भी इसका फ़ायदा हो सके। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। और आपको यदि इसका पीडीएफ प्राप्त करना है तो टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो जाएंगे, वहाँ से इसका पीडीएफ जो है बिल्कुल फ्री में मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो है हम लोग यहाँ पे शुरू कर रहे हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से। आप ऐसा मत सोच लीजिएगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले का जो भी इतिहास है उसे मैं नहीं पढ़ाऊँगा, मैं उसे भी पढ़ाऊँगा, लेकिन मैं शुरू करने जा रहा हूँ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से। ठीक है, देखिए तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो पुराना नाम था वह था भारतीय राष्ट्रीय संघ। भारतीय राष्ट्रीय संघ का जो आयोजन होना था, मतलब बैठक उसका आयोजन आयोजित होना था, वो था अठारह सौ पिचासी में पूना में आयोजित होना था। लेकिन क्या हुआ कि अठारह सौ पिचासी में पूना में जो है प्लेग महामारी फैल गया। इसके वजह से अठारह सौ पचासी में पूना में इसका आयोजन ना होकर के इसका, इसका आयोजन जो है बॉम्बे स्थानांतरित कर दिया गया। ठीक है, तो इसका आयोजन जो है बॉम्बे में जो है आयोजन हुआ, पहला बैठक हुआ, और गोकुल दास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में जो है इसका बैठक जो है पहला वह संपन्न हुआ। वहाँ पे टोटल जो है बहत्तर सदस्य जो है शामिल हुए थे। कितने सदस्य? बहत्तर सदस्य जो है उसमें शामिल हुए थे। और उस समय जब बैठक हुआ था उस समय उसका नाम था इंडियन इंडियन नेशनल यूनियन, यानी भारतीय राष्ट्रीय संघ। ठीक है, तो वहाँ पे जो है भारतीय राष्ट्रीय संघ का जो है नाम परिवर्तित करके कर दिया गया I N N C, यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस। यह किनके सुझाव पर किया गया? यह था, यह जो है दादा भाई नेहरू जी के सुझाव पे इंडियन नेशनल यूनियन से इंडियन नेशनल कांग्रेस कर दिया गया। ठीक है, तो यहाँ पे टोटल जो है बहत्तर लोग शामिल हुए थे बैठक में। बहत्तर लोग में जो है कुछ महत्वपूर्ण लोग थे, जैसे कि दादा भाई नौरोजी, के टी तेलंग, आनंद चार्लू। यहाँ पे ध्यान देना है सुरेंद्र नाथ बनर्जी जो थे वहाँ पे उपस्थित नहीं थे। ये प्रश्न बार बार पूछा जाता है एग्जाम में कि सुरेंद्र नाथ बनर्जी जो थे पहले कांग्रेस अधिवेशन में शामिल थे, लेकिन वो शामिल नहीं थे। इसका मैं कारण आपको बाद में बताऊंगा। फिर देखेंगे कि गोपाल कृष्ण गोखले शामिल थे, मदन मोहन मालवीय शामिल थे, फिरोज शाह मेहता शामिल थे और दिनशा बाचा भी इसमें शामिल थे।
अब हम बात करते हैं कि बैठक हुआ तो उसमें बहत्तर सदस्य थे, ठीक है। तो बहत्तर सदस्य जो थे वो कौन से प्रांत से बहत्तर सदस्य थे? तो सबसे ज़्यादा जो है बॉम्बे से थे, जो कि अड़तीस सदस्य जो थे बॉम्बे से वहाँ पे उपस्थित थे। मद्रास से इक्कीस सदस्य उपस्थित थे, संयुक्त प्रांत से सात सदस्य उपस्थित थे, पंजाब से जो है तीन सदस्य उपस्थित थे और बंगाल से जो है तीन सदस्य उपस्थित थे। लेकिन आपके दिमाग में एक प्रश्न आएगा, जो बॉम्बे है, बॉम्बे से अड़तीस सदस्य उपस्थित हुए जबकि बंगाल से तीन ही सदस्य क्यों उपस्थित हुए? तो इसका पीछे भी एक कारण है। कारण ये था कि उस समय जो है बंगाल में इंडियन नेशनल एसोसिएशन की भी बैठक चल रही थी, ठीक है। तो उसका भी जो बैठक हो रहा था इसी के वजह से वहाँ के सदस्य जो है यहाँ पे उपस्थित नहीं हो पाए थे। इसी के कारण तीन ही सदस्य यहाँ उपस्थित हुए थे और सुरेंद्र नाथ बनर्जी जो थे वो इंडियन नेशनल एसोसिएशन की अध्यक्षता कर रहे थे। इसी के वजह से वो कांग्रेस के पहले बैठक में सम्मिलित नहीं हो पाए थे। तो चलिए अब देखते हैं कि यहाँ पे जो है बैठक हुआ था पहला कांग्रेस का, तो उसमें टोटल नौ प्रस्ताव जो हैं वो पारित किए गए थे। ये भी आपसे पूछा जाएगा कि प्रथम जो कांग्रेस अधिवेशन हुआ था उसमें कितने प्रस्ताव पारित किए गए थे, तो याद रखेंगे आप लोग कि वहाँ पे जो है नौ प्रस्ताव यानी नाइन प्रस्ताव जो है टोटल पारित किए गए थे। तो पहला प्रस्ताव क्या था कि अगली बैठक जो है वो कलकत्ता में होगी। कहाँ होगी? कलकत्ता में होगी। दूसरा क्या था प्रस्ताव कि व्यय की जांच होना चाहिए, जो भी खर्च होता है उस पर जांच होनी चाहिए। बर्मा पर जो है अलग से शासन होना चाहिए। सेना खर्च जो है पचास प्रतिशत कम कर दिया जाना चाहिए क्योंकि सेना खर्च बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। और आईसीएस में जो उम्र है वो उन्नीस वर्ष से बढ़ा करके तेईस वर्ष करना चाहिए, ठीक है। और आईसीएस का जो परीक्षा का आयोजन होता है वो अब इंडिया में होना चाहिए, ये भी उसमें प्रस्ताव में था। और इंडियन इंडियन काउंसिल को जो है, इंडियन काउंसिल को यहाँ पे अब भंग कर देना चाहिए और बजट की चर्चा में जो है भारतीय को भी शामिल किया जाना चाहिए। तो ये सब जो है टोटल नौ, नौ प्रस्ताव थे, इसको पारित किया गया प्रथम बैठक में। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो अब आगे देखेंगे भारतीय राष्ट्रीय संघ, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय संघ जो है दादा भाई नेहरू जी के जो है रिकमेंडेशन पे इसका नाम जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया गया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, कांग्रेस का मतलब जो है वह होता है लोगों का समूह, ठीक है, इसे भी आप याद रखेंगे। कांग्रेस का मतलब क्या होता है? लोगों का समूह। और यह जो कांग्रेस शब्द है यह यूएसए से लिया गया है, किनके द्वारा? तो नौरोजी के द्वारा, ये भी आप याद रखेंगे। नौरोजी के द्वारा जो है वह क्या लिया गया है? भारतीय राष्ट्रीय सॉरी मतलब कांग्रेस शब्द जो है नौरोजी के द्वारा यूएसए से लिया गया है। चलिए अब हम आगे बात करते हैं। तो देखिए 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को जो है, यहाँ पे गलती से 18 लिखा गया है, ध्यान देंगे, अठारह अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी को जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहली बैठक होती है और उसमें अध्यक्षता जो करते हैं वो करते हैं व्योमेश चंद्र बनर्जी यानी डब्ल्यू सी बनर्जी। और उसके सचिव कौन होते हैं? तो उसके सचिव होते हैं ए ओ ह्यूम, ठीक है, ए ओ ह्यूम। और वाइसराय जो है उस समय कौन थे? तो वाइसराय थे लॉर्ड डफरिन। कौन थे? लॉर्ड डफरिन। अब हम आगे बात करेंगे तो कांग्रेस के गठन के समय जो है ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो कांग्रेस के गठन के समय जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे वे थे ग्लैडस्टोन। कौन थे? ग्लैडस्टोन। और यहाँ पे लिखा हुआ है कांग्रेस के दूसरा, कांग्रेस का दूसरा मुस्लिम अध्यक्ष रहमत, रहमतुल्लाह सयानी थे। ठीक है, रहमतुल्लाह सयानी थे। तो यहाँ पे यदि आपके मन में आएगा कि तो फिर कांग्रेस के पहले जो है अध्यक्ष कौन थे, तो चलिए इसके बारे में मैं आपके आगे, इसके बारे में आपको आगे बताऊंगा कि पहले अध्यक्ष कौन थे। ठीक है, आगे देखेंगे कि कांग्रेस का गठन का उद्देश्य क्या था। तो कांग्रेस के गठन का उद्देश्य क्या था कि विभिन्न प्रांतों के नेताओं को एकजुट करना था, क्योंकि नेता जो थे अलग-अलग बिखरे हुए थे। फिर क्या था कि राष्ट्रीय एकता का विकास होना चाहिए, इसके, इसका भी उद्देश्य था। फिर भार-, भारतीय जनमानस की समस्याओं पर विचार विमर्श करने के लिए भी इसका जो उद्देश्य था कि भाई ऐसा कोई संस्था होना चाहिए जो कि जनमानस में क्या चल रहा है ये जो है अंग्रेज़ को डायरेक्ट पता चल पाए। फिर भारतीय व अंग्रेज़ों के बीच जो संबंध जो है मधुर करना, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन का क्रांति जो है इससे पहले हो चुका था, तो अंग्रेज़ जो हैं वो चाहते थे कि इसके साथ जो है अपना व्यवहार जो है वो अच्छे तरीके से चले। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो अब कांग्रेस के बारे में जो है बहुत सारे पत्रिका और बहुत सारे लोगों ने कुछ-कुछ बातें कही हैं, जैसे कि द इंडियन मिरर जो एक पत्रिका है, द इंडियन मिरर, उन्होंने कहा कि कांग्रेस जो है भारत की प्रथम राष्ट्रीय सभा है। कौन कहा? इंडियन मिरर में जो है लेख छपा था कि कांग्रेस जो है भारत की प्रथम राष्ट्रीय सभा है। और दूसरा, कांग्रेस जो है भारतीय संसद का केंद्र है। ठीक है, ये कहाँ पे छपा था? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस में। फिर देखेंगे, कांग्रेस देश की सूक्ष्म सूक्ष्म अल्पसंख्यक जनता का प्रतिनिधित्व करती है। यह किसने कहा था? ये लॉर्ड डफरिन ने कहा था। लॉर्ड डफरिन ने कहा था कि कांग्रेस देश की सूक्ष्म अल्पसंख्यक जनता का प्रतिनिधित्व करती है। फिर आगे देखेंगे तो कांग्रेस जो है क्षय रोग से मरने ही वाली है। ये किसने कहा था? यह कहा था अरविंद घोष ने कि कांग्रेस जो है वह क्षय रोग से अब मरने ही वाली है। फिर देखेंगे कांग्रेस के लोग जो है पदों के भूखे राजनीतिज्ञ हैं। वह किसने कहा था? तो यह बंकिम चंद्र चटर्जी ने कहा था। आज़ादी के बाद कांग्रेस को समाप्त कर देना चाहिए, यह किसने कहा था? महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन के समय क्या कहा था कि आज़ादी के बाद जो है कांग्रेस को समाप्त कर देना चाहिए। फिर देखेंगे कांग्रेस अपने मौत की आखिरी घड़ियां गिन रही है, इसका पतन मेरे शासनकाल में हो जाए। यह किसने कहा? कर्जन ने कहा था। लॉर्ड कर्जन ने क्या कहा था कि कांग्रेस जो है अपने मौत की आखिरी घड़ियां गिन रही है, इसका पतन मेरे शासनकाल में ही हो जाए। चलिए फिर देखेंगे कुपलैंड। कुपलैंड ने कहा था कि कांग्रेस का जन्म भारत में ब्रिटिश शासन के दुश्मन के रूप में नहीं बल्कि मित्र के रूप में हुआ है। किसने कहा था? कुपलैंड ने कहा था। फिर देखेंगे कांग्रेस का आंदोलन ना तो लोगों के द्वारा प्रेरित था, न ही सोचा समझा प्लान था। यह किसने कहा था? यह कहा था सै-, सर सैयद अहमद खान ने। फिर आगे बढ़ते हैं तो कांग्रेस का पिता किन्हें कहा जाता है? तो ए ओ ह्यूम का। ए ओ ह्यूम का पूरा, पूरा नाम क्या है? एलन ऑक्टेवियन ह्यूम। ठीक है, A O Hume, A O Hume.
ए ओ ह्यूम। फिर आगे बढ़ते हैं तो ह्यूम, ह्यूम की स्वतंत्रता, ह्यूम जो थे स्वतंत्रता के पुजारी थे और उनका हृदय भारतीय की, भारत की दुर्दशा पर रोता था। यह किसने कहा था? यह कहा था लाला लाजपत राय ने। क्या कहा था कि ह्यूम जो है, ह्यूम जो है वो स्वतंत्रता के पुजारी थे और उनका हृदय भारत की दुर्दशा पर रोता था। यह बहुत बड़ी बात है। फिर आगे बढ़ते हैं तो देखेंगे कांग्रेस गठन के विभिन्न विभिन्न सिद्धांत भी दिए गए हैं, ठीक है ना। कांग्रेस गठन के जो है विभिन्न सिद्धांत दिए गए हैं। उसमें पहला सिद्धांत है कि सुरक्षा कपट का सिद्धांत। यह किसने कहा था? तो लाला लाजपत राय ने कहा था। फिर देखेंगे दूसरा सिद्धांत इसका क्या है, षड्यंत्र का सिद्धांत। यह किसने कहा था? तो यह कहा था रजनी पाम दत्त ने। फिर देखेंगे त्वरित चालक का सिद्धांत। यह किसने कहा था? यह कहा था गोपाल कृष्ण गोखले ने। चलिए अब आगे बढ़ते हैं तो आगे देखेंगे अठारह से उन्नीस सौ सैंतालीस तक महत्वपूर्ण अधिवेशन। अब हम जो है यहाँ पे अठारह सौ पचासी से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच में जितने भी कांग्रेस के महत्वपूर्ण जो है महत्वपूर्ण अधिवेशन हुआ है, क्योंकि महत्वपूर्ण अधिवेशन से प्रश्न पूछे ही पूछे जाते हैं, तो यह वीडियो आपके लिए जो है यह जो है बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। चलिए तो देखते हैं अठारह सौ पचासी में सबसे पहले जो है इसका आयोजन किया जाता है बॉम्बे में, ठीक है। उसके अध्यक्ष कौन होते हैं? उसके अध्यक्ष होते हैं डब्ल्यू सी बनर्जी। सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने भाग इसमें जो है नहीं लिया था। यहाँ पे ध्यान देखना देना है, व्योमेश चंद्र बनर्जी इसके अध्यक्ष थे, लेकिन सुरेंद्र नाथ बनर्जी इसमें भाग नहीं लिया था। दादा भाई नौरोजी के सलाह पर जो है इसका नाम जो है परिवर्तन करके भारतीय राष्ट्रीय संघ से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किया गया, ठीक है। और ये भी आपको याद रखना है, कभी-कभी पूछ लेगा कि जो है पहला जो अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का उसमें कितने मुस्लिम सदस्य शामिल थे, तो याद रखेंगे उसमें जो है दो मुस्लिम सदस्य शामिल थे प्रथम अधिवेशन में। चलिए अब आगे बढ़ते हैं तो आगे देखेंगे दूसरे अधिवेशन। दूसरा अधिवेशन है जो कि अठारह सौ छियासी में होता है और दूसरा अधिवेशन कलकत्ता में होता है, क्योंकि पहला अधिवेशन में ही प्रस्तावित कर दिया था कि अगला जो अधिवेशन होगा वह कलकत्ता में होगा। तो इसकी अध्यक्षता कौन करते हैं? तो इसकी अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी करते हैं। इसमें जो है मुस्लिम सदस्य टोटल तैंतीस शामिल हुए थे, जबकि पहले में मात्र दो शामिल हुए थे, यहाँ पे तैंतीस शामिल हुए थे। और दादा भाई नौरोजी जो थे वह प्रथम पारसी अध्यक्ष भी कहलाते हैं। यदि आपसे पूछ लेगा कांग्रेस के प्रथम पारसी अध्यक्ष कौन थे, तो वह थे दादा भाई नौरोजी। और तीन बार वो अध्यक्ष रहे थे, एक बार नहीं तीन बार। अठारह सौ छियासी कलकत्ता अधिवेशन, अठारह सौ तिरानवे लाहौर अधिवेशन और अठारह सौ सॉरी उन्नीस सौ छः कलकत्ता अधिवेशन, यानी तीन टाइम जो है दादा भाई नौरोजी जो है कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता किए थे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अगला अधिवेशन है यानी तीसरा अधिवेशन हमारा है अठारह सौ सतासी का अधिवेशन, जो कि मद्रास में होता है। अठारह सौ सतासी का अधिवेशन मद्रास में होता है। उसके अध्यक्ष जो हैं बदरुद्दीन तैयब जी हैं। अब यहाँ पे देखिए आपका प्रश्न आ गया, मैंने पहले बताया था कि जो है आ, दूसरे अध्यक्ष वो थे, तो पहले अध्यक्ष कौन थे मुस्लिम? तो वो पहले अध्यक्ष थे कौन थे?
बदरुद्दीन तैयब जी। ठीक है, तो पहले अध्यक्ष कौन थे मुस्लिम, जो कि कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी। यहाँ पे अब देखना है अठारह सतासी के जो मद्रास अधिवेशन है इसमें लॉर्ड डफरिन ने कांग्रेस की आलोचना की है। लॉर्ड डफरिन जो थे कांग्रेस की आलोचना कब किए थे? तो दूसरे तीसरे अधिवेशन यानी मद्रास अधिवेशन में किया। और यहाँ पे नारा भी दिया गया था, कांग्रेसी बनो। यदि आपसे पूछ लेगा कि कांग्रेसी बनो का नारा कौन से अधिवेशन में दिया गया, तो आप लोग याद रखेंगे अठारह सतासी का मद्रास अधिवेशन में। चलिए अब हम बढ़ते हैं चौथे अधिवेशन की ओर, यानी चौथा अधिवेशन हमारा है अठारह सौ अट्ठासी का इलाहाबाद इलाहाबाद अधिवेशन, जो कि जॉर्ज यूले के समय में हुआ था। जॉर्ज यूले प्रथम यूरोपीय अध्यक्ष भी कहलाते हैं। यदि आपसे पूछ लेगा प्रथम यूरोपीय अध्यक्ष कौन है कांग्रेस का, तो वो बताएंगे आप जॉर्ज यूले, जो कि चौथे अधिवेशन यानी इलाहाबाद अधिवेशन में जो है वो अध्यक्षता किए थे। तो देखते हैं हम लोग इलाहाबाद अधिवेशन की खासियत क्या थी। तो सर सैयद खां ने कांग्रेस का विरोध किया था। यहाँ पे सर सैयद खां जो है कांग्रेस का विरोध किया था। सरकारी अधिकारियों पर ब्रिटिश सरकार ने प्रतिबंध लगा दिया कि कांग्रेस अधिवेशन में शामिल नहीं हो सकता है। किसने जो है यहाँ पे लगा दिया था? तो जो है ब्रिटिश सरकार ने यहाँ पे रोक लगा दिया था कि अब जो है जितने भी अंग्रेज अधिकारी हैं वो अब जो है कांग्रेस के अधिवेशन में शामिल नहीं होंगे। और एक खासियत क्या था इलाहाबाद अधिवेशन का, तो लाला लाजपत राय जो है प्रथम बार जो है यहीं पे शामिल हुए थे कांग्रेस के अधिवेशन में। तो यदि आपसे पूछ लेगा कि कौन से अधिवेशन था कांग्रेस का जिसमें लाला लाजपत राय ने जो है शामिल हुआ, तो वह था चौथा अधिवेशन, इलाहाबाद का अधिवेशन। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो आगे देखेंगे अठारह सौ नवासी का बॉम्बे बॉम्बे अधिवेशन। ठीक है, फिर अठारह सौ नवासी बॉम्बे अधिवेशन होता है। उसके अध्यक्ष हैं विलियम वेडरबर्न। कौन है? विलियम वेडरबर्न। विलियम वेडरबर्न वही हैं जो एओ ह्यूम की जीवनी लिखे हैं। यदि पूछ दे आपसे कि यो एओ ह्यूम की जीवनी किसने लिखा है, तो आप बताएंगे विलियम वेडरबर्न ने। पहली बार जो है इसमें महिलाओं ने भाग लिया। कब? अठारह सौ नवासी के पाँचवें अधिवेशन बम्बई अधिवेशन में। ठीक है, लेकिन रजिस्टर्ड जो थी दस महिलाएं थी कि शामिल उसमें होगी, लेकिन प्रेजेंट कितनी हुई? मात्र छः जो है उसमें प्रेजेंट हुई। उसमें से कुछ नाम है जो कि महत्वपूर्ण नाम है, पूछ लेगा। तो पंडिता रमाबाई, पंडिता रमाबाई जो है उसमें शामिल हुए थे। स्वर्ण कुमारी देवी, स्वर्ण कुमारी देवी, जानकीनाथ घोषाल और कादम्बिनी गांगुली। ठीक है, तो ये चार महिलाएं जो हैं वो पांचवें अधिवेशन यानी बॉम्बे अधिवेशन में शामिल हुए थे। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अगला अधिवेशन है हमारा छठा अधिवेशन, जो कि 1890 में कलकत्ता में आयोजित होता है। उसके अध्यक्ष जो हैं फिरोज शाह मेहता हैं। कौन है? फिरोज शाह मेहता हैं। और कादम्बिनी गांगुली जो है पहली बार जो है कांग्रेस के मंच से संबोधित की। तो यदि आपसे पूछ लेगा कि पहली बार जो है कौन सी महिला जो थी वो कांग्रेस के कांग्रेस को संबोधन की थी, तो आप बताएंगे कादम्बिनी गांगुली। चलिए अब आगे देखते हैं। तो वो जो संबोधन किए थे वो सभापति के लिए धन्यवाद ज्ञापन यहाँ पे किए थे, ये भी आपको याद रखना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अठारह सौ छियानवे का कलकत्ता अधिवेशन।
इसके अध्यक्षता रहमतुल्लाह सयानी करते हैं। बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा वंदे मातरम यहीं पे गाया गया, ठीक है। तो याद रखेंगे अठारह छियानवे कलकत्ता अधिवेशन में ही बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा वंदे मातरम अधिवेशन, वंदे मातरम जो है वह गाया गया। आगे बढ़ते हैं तो आगे देखेंगे 1901 का यानी सातवां अधिवेशन जो कि कलकत्ता में होता है, इसके अध्यक्षता दिनशा बासा बाचा करते हैं। कौन करते हैं? दिनशा वाचा। 1901 का कलकत्ता अधिवेशन, इसमें जो है महात्मा गांधी इस अधिवेशन में हिस्सा हिस्सा लिए थे। पहली बार जो है महात्मा गांधी 1901 के ही अधिवेशन में, कांग्रेस के अधिवेशन में जो है हिस्सा लिए थे, ये भी आपको याद रखना है। उदारवादी नेताओं का युवा नेता में से जो है वो समय मतभेद जो है खुलकर सामने आने लग गया था, ठीक है। यानी उदारवादी जो नेता थे उनका जो जितने भी युवा नेता जो क्रांतिकारी थे उनसे जो है उनका मतभेद जो है खुलकर सामने आने लगा था। अब आगे बढ़ते हैं तो आगे है 1904 का बॉम्बे अधिवेशन, ठीक है, जो कि जिसकी अध्यक्षता कौन किए थे? सर हेनरी कॉटन किए थे। 1904 का बॉम्बे अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता सर हेनरी कॉटन ने किया थे। मोहम्मद अली जिन्ना पहली बार यहीं पे हिस्सा लिया था। कौन से अधिवेशन में? 1904 का बॉम्बे अधिवेशन में। फिर देखेंगे 1905 का बनारस अधिवेशन, यह बहुत महत्वपूर्ण है। यहीं पर जो है अध्यक्षता गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा किया जाता है 1905 का बनारस अधिवेशन में। बंगाल विभाजन के विरोध में जो है यहाँ पे प्रस्ताव जो है पारित हुआ, ये भी याद रखेंगे। 1905 का बॉम्बे अधिवेशन में, बस सॉरी बनारस अधिवेशन में ही जो है बंगाल विभाजन का विरोध में जो है प्रस्ताव पारित हुआ। फिर देखेंगे गोपाल कृष्ण गोखले को विपक्ष का नेता कहा गया, ठीक है। गोपाल कृष्ण गोखले को जो है यहाँ पे विपक्ष का नेता कहा गया। ऑस्ट्रेलिया और कनाडा के तर्ज पर स्वशासन की यहाँ पे जो है मांग की गई। गोखले ने सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी, याद रखेंगे बहुत महत्वपूर्ण संस्था है, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना 1905 में की थी। फिर देखेंगे स्वदेशी आंदोलन का समर्थन प्रस्ताव भी जो है यहाँ पे पारित किया गया, ठीक है। तो ये जो है अधिवेशन 1905 का वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। वो कहाँ हुआ था? बनारस में हुआ था। इसकी अध्यक्षता किए थे गोपाल कृष्ण गोखले। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं तो आगे देखेंगे 1906 का कलकत्ता अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने किया था। पहली बार स्वशासन स्वराज शब्द का प्रयोग यहीं पे किया गया था 1906 के कलकत्ता अधिवेशन में। नौरोजी की अध्यक्षता वाला अंतिम अधिवेशन जो यह था, नौरोजी की अध्यक्षता वाला यह अंतिम अधिवेशन था। मोहम्मद अली जिन्ना नौरोजी के सचिव के रूप में यहाँ पे शामिल हुआ था, ये भी आपको याद रखना है। मोहम्मद अली जिन्ना जिन्ना जो था वह नौरोजी के सचिव के रूप में यहाँ पे शामिल हुआ था 1906 के कलकत्ता अधिवेशन में। आगे बढ़ते हैं तो 1907 का सूरत अधिवेशन, यह भी बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण है। 1907 का सूरत अधिवेशन, इसकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे? रास बिहारी घोष कर रहे थे। कांग्रेस का जो है पहली बार यहीं पे है विभाजन होता है, नरम दल को गरम दल से, गरम दल को यहाँ पे जो है निष्कासित कर दिया जाता है। क्या किया जाता है? यहाँ पर से गरम दल को निष्कासित कर दिया जाता है 1907 का अधिवेशन में, जो कि सूरत में हुआ था। आगे देखेंगे तो 1911 का कलकत्ता अधिवेशन, पंडित बिशप नारायण धर ने इसकी अध्यक्षता किए थे। 1911 का कलकत्ता अधिवेशन यहीं पे जो है जन गण मन जो है गाया गया था 27 दिसंबर 1911 ईस्वी को। ये भी आप याद रखेंगे, 27 दिसंबर 1911 ईस्वी को। चलिए आगे बढ़ते हैं। 1912 का अधिवेशन जो कि बांकीपुर में हुआ था, बिहार में, ठीक है, बिहार में बांकीपुर में जो पहला अधिवेशन हुआ था, इसकी अध्यक्षता किए थे आर एन मधोलकर। कौन किए थे? आर एन मधोलकर। बिहार में आयोजित जो है यह प्रथम अधिवेशन था, इसे आप याद रखेंगे। उन्नीस सौ बिहार में ऐसे जो है टोटल तीन अधिवेशन होते हैं। एक तो 1912 में होता है, दूसरा 1922 में होता है जो कि गया में अधिवेशन होता है, और तीसरा जो है 1940 में होता है जो कि रामगढ़ में होता है। इसकी अध्यक्षता अबुल कलाम आज़ाद किए थे। अब जो है रामगढ़ वो झारखंड में चला गया है, ठीक है। तो उस समय जो है कितने अधिवेशन बिहार में हुए थे? तीन अधिवेशन हुए थे। लेकिन अभी जो है विभाजन होने के बाद जो है अब दो अधिवेशन ही कह सकते हैं कि बिहार में हुआ था। चलिए अब आगे देखते हैं। तो ह्यूम की, ह्यूम को जो है कांग्रेस का यहाँ पे पिता घोषित किया गया था। याद रखेंगे कि 1912 का जो बांकीपुर अधिवेशन है वहीं पर वहीं पे जो है ह्यूम को कांग्रेस का पिता घोषित किया गया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो 1916 का लखनऊ अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता बंकिम चंद्र सॉरी अंबिका चरण मजुमदार किए थे। 1916 का लखनऊ अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता कौन किए थे? अंबिका चरण मजुमदार ने किया था। आगे देखेंगे तो कांग्रेस मुस्लिम लीग में जो है यहीं पे समझौता होता है। कांग्रेस और मुस्लिम लीग में जो है यहीं पे समझौता होता है जिन्ना और तिलक के प्रयास से, ठीक है, इसे भी आप याद रखेंगे। लीग के पृथक निर्वाचक मांग को जो है कांग्रेस ने स्वीकार कर लिया। यहाँ पे लीग का जो है पृथक निर्वाचक मांग जो था वहाँ पे यहाँ पे जो है कांग्रेस ने स्वीकार कर लिया। यही जो है कांग्रेस की सबसे बड़ी भूल हो गई। फिर देखिए पहली बार जो है सरोजनी नायडू यहीं पे शामिल हुई थी, ये भी आपको याद रखना है। यदि आपसे पूछ लेगा कि पहली बार सरोजनी नायडू कौन से अधिवेशन में शामिल हुए थे, तो 1916 का लखनऊ अधिवेशन में। फिर देखिए गरम दल और नरम दल के बीच जो है यहीं पे समझौता हुआ, ठीक है, गरम दल और नरम दल का यहीं पे समझौता हुआ बेंसेट बेंसेटायर और तिलक के सहयोग से, ठीक है, यहाँ पे ध्यान देना है, बेंसेटायर और तिलक के सहयोग से। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो मदन मोहन मालवीय ने विरोध किया था इस अधिवेशन का, ठीक है, मदन मोहन मालवीय जो है इस अधिवेशन का क्या किए थे, तो विरोध किए थे। और तिलक को कांग्रेस में यहीं पे शामिल किया गया था, तिलक को जो है कांग्रेस में यहीं पे शामिल किया गया था। और स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, यह कि, किसने कहा था, तो ये बाल गंगाधर तिलक ने भी जो है यहीं पे कहा था। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो 1917 का कलकत्ता अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता एनी बेसेंट कर रहे थे, ठीक है, तो प्रथम महिला ये थी, ये भी आपको याद रखना है। एनी बेसेंट प्रथम महिला, प्रथम यूरोपीय महिला अध्यक्ष बनी थी, ये भी आपको याद रखना है, जो कि 1917 के कलकत्ता अधिवेशन में बनी थी। और पहली बार जो है तिरंगा झंडा यहीं पे फहराया गया था।
आगे बढ़ते हैं उन्नीस सौ अठारह का बम्बई अधिवेशन, हसन इमाम जो है इसकी अध्यक्षता करते हैं। यह जो है विशेष अधिवेशन हुआ था, ठीक है, यहाँ पे आप याद रखेंगे यह जो है उन्नीस सौ अठारह का विशेष अधिवेशन था, ठीक है। कांग्रेस का दूसरा यहाँ पे विभाजन होता है, कांग्रेस का दूसरा विभाजन जो है उन्नीस सौ अठारह का बम्बई अधिवेशन में होता है, जिसकी अध्यक्षता हसन इना इमाम कर रहे थे। फिर आगे बढ़ते हैं तो उन्नीस सौ उन्नीस का अमृतसर का अधिवेशन, इसकी अध्यक्षता मोतीलाल नेहरू कर रहे थे। याद रखेंगे कौन, मोतीलाल नेहरू। यहाँ जो है जालियांवाला बाग हत्याकांड की निंदा की गई थी, क्योंकि उन्नीस सौ उन्नीस में तो जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। फिर खिलाफत आंदोलन के समर्थन में जो है यहाँ पे प्रस्ताव पारित किया गया था। तो यह भी अधिवेशन जो है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो आगे देखेंगे उन्नीस सौ बीस का कलकत्ता अधिवेशन, जो कि लाला लाजपत राय इसकी अध्यक्षता कर रहे थे। यह भी जो था विशेष अधिवेशन था, ठीक है। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव रखा था, जिसको कि स्वीकार कर लिया गया उन्नीस सौ बीस के कलकत्ता अधिवेशन में। यह जो है विशेष अधिवेशन था, इसे आप याद रखेंगे। फिर होता है उन्नीस सौ बीस का अधिवेशन, जो कि यहाँ पे ध्यान देना है कि ये जो था उन्नीस सौ बीस का विशेष अधिवेशन था। विशेष अधिवेशन का मतलब होता है कि अधिवेशन से पहले यदि कोई ज़रूरी काम होता था तो उसको निपटाने के लिए लोग जो है अलग से एक अधिवेशन बैठाते थे, उसी को जो है विशेष अधिवेशन कहा जाता था। अगला अधिवेशन है उन्नीस सौ बीस का नागपुर अधिवेशन, ठीक है। तो नागपुर अधिवेशन यह जो है भाषाई आधार पर राज्यों का विभाजन यहीं पे किया गया। यहाँ पे याद रखना है, भाषाई आधार पर राज्यों का विभाजन यहीं पे किया गया और देसी रियासतों के प्रति यहाँ पे जो है विधि की घोषणा की गई, ठीक है। संपर्क भाषा के रूप में हिंदी को बढ़ावा दिया गया। कौन से अधिवेशन में? तो वह था उन्नीस सौ बीस का नागपुर अधिवेशन। फिर असहयोग आंदोलन का यहाँ पे जो है कार्यक्रम किया गया। फिर देखेंगे उन्नीस सौ बीस का गया अधिवेशन होता है, जिसकी अध्यक्षता सी आर दास करते हैं। सी आर दास ने यहाँ पर जो है इस्तीफा दे दिया था, इसे भी आपको याद रखना है। क्यों? क्योंकि वो उनको चुनाव लड़ना था, तो चुनाव के कारण वो इस्तीफा दे दिए और चुनाव भी क्या किए, हार गए। तो उन्नीस सौ तेईस में स्वराज पार्टी का यहीं पर से फिर क्या होता है, गठन होता है और उसके अध्यक्ष सी आर दास होते हैं और सचिव मोतीलाल नेहरू होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है सी आर दास अध्यक्षता करते हैं उन्नीस सौ बीस का गया अधिवेशन का। फिर आगे बढ़ेंगे तो आगे देखेंगे कि उन्नीस सौ तेईस जो है दिल, दिल्ली अधिवेशन होता है। उन्नीस सौ तेईस में क्या होता है, दिल्ली में अधिवेशन होता है। उसकी अध्यक्षता अबुल कलाम आज़ाद करते हैं। कौन करते हैं? अबुल कलाम आज़ाद करते हैं। उन्नीस सौ तेईस का जो अधिवेशन है यह सबसे लंबे, यह जो अबुल कलाम आज़ाद जो हैं वह सबसे लंबे अध्यक्ष रहे हैं। और ये भी याद रखेंगे एक सबसे युवा अध्यक्ष और सबसे लंबे अवधि तक का अध्यक्ष कौन रहे हैं, तो वह अबुल कलाम आज़ाद रहे हैं उन्नीस सौ चालीस से उन्नीस सौ पैंतालीस तक। और सबसे कम उम्र के यानी पैंतीस वर्ष के भी यही सबसे युवा अध्यक्ष भी अबुल कलाम आज़ाद ही बने थे। तो उन्नीस सौ तेईस का दिल्ली अधिवेशन का खासियत क्या था कि स्वराज दल का कांग्रेस में विलय का प्रस्ताव यहाँ पे पारित किया गया।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं। 1921 का अहमदाबाद अधिवेशन, इसकी अध्यक्षता सी आर दास, इसके जो अध्यक्षता है वो सी आर दास जेल में जेल में थे, तब इसके बदले में जो है हकीम अजमल खान ने जो है अध्यक्षता की थी, तो इसे भी आप याद रखेंगे। सी आर दास ने जेल से पत्र लिखा था जिसको सरोजनी नायडू ने यहाँ पे पढ़ी थी, आप इसे भी याद रखेंगे 1921 का अहमदाबाद अधिवेशन में। अब हम आगे बढ़ेंगे तो 1924 का बेलगाम अधिवेशन, कौन सा बेलगाम अधिवेशन? बेलगाम अधिवेशन जिसके अध्यक्षता महात्मा गांधी कर रहे थे। यह जो है बेलगाम कहाँ है? तो यह कर्नाटक में है, आप इसे याद रखेंगे। एकमात्र अधिवेशन जो जिसके अध्यक्षता गांधी जी ने किया था तो वह कौन था? 1924 का बेलगाम अधिवेशन। फिर देखेंगे गांधी दास पैक्ट जो है यहीं पे स्वीकृत किया जाता है, गांधी दास पैक्ट। फिर कांग्रेस व लीग अलग अलग हुआ यहीं पर से, ठीक है, कांग्रेस और लीग जो है यहीं पर से अलग अलग होता है। आगे बढ़ते हैं तो 1925 का कानपुर अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता सरोजनी नायडू कर रहे थे। तो प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष भी बनी थी सरोजनी नायडू, इसे भी आप याद रखेंगे। हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित करने का प्रस्ताव यहाँ पे पेश हुआ था, ठीक है। विजय विश्व तिरंगा प्यारा पहली बार यहाँ पे गाया गया था। आगे बढ़ते हैं 1926 का गुवाहाटी अधिवेशन, 1926 का गुवाहाटी अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता सी एस श्री निवास अयंगर कर रहे थे, ठीक है, एस श्रीनिवास अयंगर कर रहे थे। और कांग्रेस के हर नेता को जो है खादी पहनना यहाँ पे अनिवार्य कर दिया था। तो गणेश वासुदेव मावलंकर जो थे वो पहली बार यहाँ पे खादी जो है वस्त्र पहन के भी गए थे। यह BPSC सिक्सटी सेवन्थ में आई थिंक पूछा गया था प्रश्न, ठीक है, तो आप इसे याद रखेंगे। गणेश गणेश वासुदेव गणेश वासुदेव मावलंकर जो है पहली बार यहाँ पे खादी वस्त्र पहन के भी गए थे। अब आगे बढ़ते हैं तो 1927 का मद्रास अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता ए एम अंसारी कर रहे थे। 1927 का मद्रास अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता एम ए एम अंसारी कर रहे थे। साइमन गो बैक का यहीं पे नारा दिया गया था, ठीक है। साइमन विरोध का प्रस्ताव भी यहाँ पे पारित किया गया था और पूर्ण स्वाधीनता को लक्ष्य भी बनाया गया था। कौन सा अधिवेशन में? 1927 का मद्रास अधिवेशन में। चलिए अब आगे बढ़ते हैं तो 1928 कलकत्ता अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता मोतीलाल नेहरू कर रहे थे। नेहरू रिपोर्ट को स्वीकार करने का यहाँ पे प्रस्ताव जो है पारित किया गया। गांधी ने कहा अगर नेहरू रिपोर्ट स्वीकार नहीं हुआ तो असहयोग आंदोलन शुरू होगा। यहाँ पे आप याद रखेंगे गांधी गांधी ने कहा था अगर नेहरू रिपोर्ट जो है स्वीकार नहीं हुआ तो असहयोग आंदोलन शुरू होगा। फिर आगे बढ़ते हैं तो आगे देखेंगे उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर अधिवेशन, यह बहुत ही महत्वपूर्ण अधिवेशन है। इसके अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू कर रहे थे। कांग्रेस का लक्ष्य यहाँ पे था पूर्ण स्वराज का, ये भी आप याद रखेंगे। यदि आपसे पूछेगा कि कौन से कांग्रेस का अधिवेशन था जिसमें पूर्ण स्वराज का नारा दिया गया था तो वह था उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर अधिवेशन जिसके अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू कर रहे थे। इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को रात 12 बजे जो है रावी नदी के तट पर तिरंगा फहराया गया था। यह जो है यही अधिवेशन में शामिल था। फिर 26 जनवरी उन्नीस उन्नीस सौ तीस को पूर्ण स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाया गया। ठीक है, सबने अवज्ञा आंदोलन के तहत डांडी यात्रा शुरू करने का भी जो है अनुमति यहीं पे दी गई थी, तो इसे भी आप याद रखेंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो पैंतालीसवां अधिवेशन जो कि कराची में हुआ था उन्नीस सौ इकतीस में, इसकी अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल कर रहे थे। यहाँ पे जो है मूल अधिकार की मांग, मांग जो है स्वीकार की गई थी और यह जो मूल अधिकार का मांग था इसके, इस प्रस्ताव को पेश किसने किया था, तो जवाहरलाल नेहरू ने किया था। आर्थिक नीति से संबंधित प्रस्ताव भी यहाँ पे पारित किया गया था। गांधी इरविन समझौता या दिल्ली समझौता को जो है यहाँ पे स्वीकृति मिली थी। गांधी को गोलमेज सम्मेलन के लिए नामित किया गया था कि गांधी जी, गांधी जी जो हैं वह कांग्रेस का वहाँ पे प्रतिनिधित्व करेंगे। फिर गांधी ने कहा कि गांधी मर सकता है, गांधी ने यहीं पे कहा था कि गांधी मर सकता है लेकिन गांधीवाद नहीं मर सकता है। चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे तो उन्नीस सौ चौंतीस का बॉम्बे अधिवेशन जिसके अध्यक्षता राजेंद्र प्रसाद कर रहे थे। ठीक है, उन्नीस सौ चौंतीस का बॉम्बे अधिवेशन जिसके अध्यक्षता राजेंद्र प्रसाद कर रहे थे। कांग्रेस जो है समाजवादी पार्टी का गठन यहीं पे किया गया था। अखिल भारतीय खादी ग्राम उद्योग की स्थापना जो है यहीं पे किया गया था। इसके अध्यक्ष कौन थे, तो महात्मा गांधी थे। फिर हम देखेंगे मंत्री, आ, मंत्री जो यहाँ पे थे श्री कृष्ण दास थे, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, अध्यक्ष जो थे अखिल भारतीय खादी ग्राम उद्योग का जो अध्यक्ष था वो महात्मा गांधी थे और मंत्री यहाँ पे श्री कृष्ण दास थे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यहीं पे फिर देखेंगे उन्नीस सौ चौंतीस का बम्बई अधिवेशन में जो है अखिल भारतीय चरखा संघ की भी स्थापना की गई। ठीक है, तो अखिल भारतीय चरखा संघ की स्थापना भी की गई जिसके अध्यक्ष महात्मा गांधी थे और मंत्री जवाहरलाल नेहरू थे। फिर देखेंगे यहाँ पे स्वर्ण जयंती अधिवेशन के रूप में भी इसको मनाया गया। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का भी गठन यहाँ पे किया गया। ठीक है, इसे भी आप याद रखेंगे, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का भी गठन किया गया जयप्रकाश नारायण, आचार्य नरेंद्र दत्त, राम मनोहर लोहिया के सहयोग से। फिर आगे देखेंगे उन्नीस सौ पैंतीस इस अधिवेशन, इस वर्ष अधिवेशन नहीं हुआ था, इसे भी आप याद रखेंगे कि उन्नीस सौ पैंतीस में जो है कांग्रेस का अधिवेशन नहीं हुआ था। चलिए अब आगे बढ़ते हैं तो उन्नीस सौ छत्तीस का लखनऊ अधिवेशन जिसके अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू कर रहे थे। तो यहाँ पे देखेंगे कि इस अधिवेशन में जो है लखनऊ अधिवेशन जो है इसमें कांग्रेस पार्लियामेंट बोर्ड का गठन किया गया था। कांग्रेस पार्लियामेंट बोर्ड का गठन उन्नीस सौ छत्तीस के लखनऊ अधिवेशन में ही किया गया था। कांग्रेस का नया लक्ष्य यहाँ पे रखा गया था समाजवाद, जो कि निर्धारित किया गया था। कांग्रेस का नया लक्ष्य जो है समाजवाद यहाँ पे निर्धारित किया गया था। अब हम आगे बढ़ेंगे तो उन्नीस सौ सैंतीस का फैजपुर अधिवेशन जिसके अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू कर रहे थे। फैजपुर कहाँ है, तो वह बंगाल में है। प्रथम ग्रामीण अधिवेशन था। फैजपुर का जो अधिवेशन था वो प्रथम ग्रामीण अधिवेशन था। तेरह सूत्रीय कृषि कार्यक्रम जो यहाँ पे शुरू किया गया था।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो 1938 का हरिपुरा अधिवेशन जो कि सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में किया गया था। तो इसमें देखेंगे कि राष्ट्रीय नियोजन समिति का यहाँ पे गठन किया गया था, जिसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे उन्नीस सौ अड़तीस के हरिपुरा अधिवेशन में ही। फिर देखेंगे कि राष्ट्रीय योजना समिति का भी यहाँ पे गठन किया गया था, जिसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे। रोमन लिपि लागू करने का प्रस्ताव जो है सुभाष चंद्र बोस ने यहाँ पे किया था, ठीक है, उन्नीस सौ अड़तीस का हरिपुरा अधिवेशन में। आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो आगे देखेंगे उन्नीस सौ उनतालीस का त्रिपुरी अधिवेशन जो कि त्रिपुरी में होता है। इसकी अध्यक्षता जो है वो यहाँ पे देखिए क्या हुआ था कि यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस जो है, यहाँ पे अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस कर रहे थे। यहीं पे जो है त्रिपुरी अधिवेशन में ही जो है महात्मा गांधी जो है अपने सहयोगी पट्टाभी सीतारमैया को एक तरफ खड़ा करते हैं और दूसरी तरफ जो है सुभाष चंद्र बोस यहाँ पर से जो है कहते हैं कि हम अध्यक्ष बनेंगे, ठीक है। तो क्या होता है कि फिर चुनाव होता है तो सुभाष चंद्र बोस जो है यहाँ पे जीत जाते हैं और उनको अध्यक्ष बनाया जाता है। तो गांधी जो, गांधी जी जो यहाँ पे हैं वो जो है इसको दिल से ले लेते हैं और बोलते हैं कि यह पट्टाभी सीतारमैया का हार नहीं है बल्कि यह गांधी का हार है, ठीक है। तो इसके वजह से वो क्या कहते हैं कि अब सुभाष चंद्र बोस जो है सोचते हैं कि गांधी जी तो हमसे नाराज़ हो गए, तो सुभाष चंद्र बोस जो है यहाँ पे ये इस अध्यक्षता से त्याग पत्र दे देते हैं कि भाई बापू ही जब हमसे नाराज़ हैं तो हम क्यों ऐसा अध्यक्षता करें। तो सुभाष चंद्र बोस जो है यहाँ से अध्यक्षता से इस्तीफा दे देते हैं। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है फिर इसका अध्यक्ष बनते हैं त्रिपुरी अधिवेशन का, जो कि मध्य प्रदेश में है, इसे भी आप याद रखेंगे। चलिए तो आगे देखते हैं। तो आगे देखेंगे कि यहाँ पे जो है अध्यक्ष कौन बने हैं, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बन गए हैं। और सुभाष चंद्र बोस फिर यहाँ से जा करके फॉरवर्ड ब्लॉक ब्लॉक की स्थापना करते हैं उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में, ठीक है। तो यदि आपसे पूछ लेगा कि फॉरवर्ड ब्लॉक जो है वह बिहार में कब बनाया गया था, स्थापित किया गया था, तो वह किया गया था बिहार में 1940 में, ठीक है। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस में होती है और बिहार में 1940 में होती है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो 1940 का रामगढ़ अधिवेशन, ठीक है, रामगढ़ अधिवेशन जो कि अबुल कलाम के, अबुल कलाम आज़ाद के अध्यक्षता में होता है, ठीक है। यह बिहार का तीसरा अधिवेशन था जो कि कहाँ हुआ था, रामगढ़ में हुआ था, जो कि अब ये झारखंड में चला गया। झारखंड का विभाजन जो है बिहार से 15 नवंबर 2020 में हुआ है, सॉरी 2000 में हुआ है, तो अब ये झारखंड में चला गया। अब देखेंगे यहाँ पे इस अधिवेशन की खासियत क्या रही, तो भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव यहाँ पे पारित किया गया। भारत छोड़ो आंदोलन के कारण कांग्रेस को अवैध संस्था घोषित कर दिया गया था, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। फिर क्या होता है कि 1940 से 1946 तक कोई अधिवेशन नहीं होता है और इसके अध्यक्ष जो है अबुल कलाम आज़ाद ही बने रहते हैं और सबसे लंबे अध्यक्ष का जो है इनको प्रमाण मिल जाता है। फिर आगे बढ़ते हैं तो देखेंगे 1946 का मेरठ अधिवेशन, जिसके अध्यक्षता जे बी कृपलानी कर रहे थे, ठीक है। तो स्वतंत्रता से पूर्व यह अंतिम अधिवेशन था, इसे भी आप याद रखेंगे, 1946 का मेरठ अधिवेशन।
फिर देखेंगे कि जवाहरलाल नेहरू ने यहाँ पर से जो है इस्तीफा दे दिया और जे बी कृपलानी को अध्यक्ष बना दिया गया था, इसे भी आप याद रखेंगे। तो यदि आपसे पूछे कि स्वतंत्र भारत, स्वतंत्रता से पहले भारत के जो है कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे, तो जे बी कृपलानी थे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो कांग्रेस का सबसे ज़्यादा अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो यह हुआ था कलकत्ता में, जो कि दस अधिवेशन हुआ था। यदि आपसे पूछ लिया जाए कि कांग्रेस का जो है सबसे ज़्यादा अधिवेशन कहाँ हुआ था, तो वह हुआ था कलकत्ता में। और यहाँ पे जो देखेंगे कि बॉम्बे और मद्रास में सात सात अधिवेशन हुआ था, जबकि कलकत्ता में दस अधिवेशन हुआ था। अब हम पढ़ेंगे यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, ठीक है, कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन जो है इसकी शुरुआत जो होती है वो कांग्रेस के गठन के साथ ही होती है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की शुरुआत कालखंड क्या था, तो अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ सैंतालीस था, ठीक है। कांग्रेस का गठन भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का शुरुआत माना जाता है। कांग्रेस का गठन जो है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का वहाँ से शुरुआत माना जाता है। चलिए, तो इसको चरण में बांट दिया गया है कि प्रथम चरण जो है उन अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ पाँच के बीच में बांटा गया है, जिसको कि उदारवादी का चरण कहा जाता है, यानी उदारवादी का समय को कहा जाता है। फिर द्वितीय चरण जो है उन्नीस सौ पाँच से उन्नीस सौ उन्नीस के बीच को कहा जाता है, जो कि उग्र राष्ट्रवादी चरण या अतिवादी चरण कहा जाता है। और तृतीय चरण जो है वह उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ सैंतालीस को कहा जाता है, जो कि गांधीवादी चरण या गांधी युग कहा जाता है, ठीक है। तो ये तीन चरण में जो है यहाँ पे क्या हुए थे, वह आंदोलन हुए थे। चलिए देखते हैं आखिर एक एक करके चरण को। तो पहला हम देखेंगे उदारवादी चरण, ठीक है। तो उदारवादी चरण में देखेंगे तो इनका विचारधारा जो था वह उदार प्रवृत्ति का था, ठीक है। इनकी नीति क्या थी, इनकी नीति अनुनय विनय की नीति थी, यानी थ्री पी पॉलिसी की नीति थी। थ्री पी बोले तो प्रेयर यानी याचना, पी प्रोटेस्ट यानी प्रदर्शन, पिटीशन यानी कि प्रार्थना पत्र। ये जो है याचना, प्रदर्शन और प्रार्थना पत्र के ही माध्यम से जो है अपनी बात को मनवाना चाहते थे। फिर देखेंगे उदारवादी नेता संवैधानिक तरीके से जो है भारत को स्वतंत्र करना चाहते थे, यानी संवैधानिक तरीके से। अंग्रेज की न्याय व्यवस्था में इनकी जो है आस्था थी कि अंग्रेज जो है कभी भी गलत नहीं करेगा। फिर क्या था कि महत्वपूर्ण इसके कुछ नेता भी थे, जैसे कि दादा भाई नौरोजी, मदन मोहन मालवीय, गोपाल कृष्ण गोखले, दिनशाह वाचा, फिरोज शाह मेहता, के टी तेलंग, सुब्रमण्यम अय्यर, महादेव गोविंद रानाडे, सुरेंद्रनाथ बनर्जी। ये लोग जो थे वह क्या थे, उदारवादी नेता थे। चलिए अब इनके समय में है कुछ घटना भी हुई थी, जो कि अठारह सौ बानवे में काउंसिल एक्ट आया था और उग्र राष्ट्र, ये जो है प्रमुख इनकी घटना थी। इनके समय में अठारह सौ बानवे में जो है काउंसिल एक्ट आया था, इनके समय में यही एक प्रमुख घटना थी। चलिए अब आगे देखेंगे तो आगे शुरू होता है उग्र राष्ट्रवादी का समय, ठीक है। तो इनका विचारधारा क्या था, इनका विचारधारा था कि जरूरत पड़ी तो हिंसा का भी सहारा लिया जाएगा, ठीक है। तो ये था उग्रवादी राष्ट्रवादी का भी विचारधारा था। युवा वर्ग का इसमें उदय हुआ था, ठीक है। तो युवा वर्ग का उदय का कालखंड क्या था, तो उन लोग का विचार क्या था कि थ्री पी पॉलिसी तो बिल्कुल गलत है, अनुनय विनय तो हम अंग्रेज के साथ करेंगे नहीं, और संवैधानिक तरीके से क्या हम जैसे भी हो हम हमको आज़ादी चाहिए, ठीक है। तो ये इनकी पॉलिसी थी, किनकी? उग्र राष्ट्रवादियों की। उग्र राष्ट्रवाद की मशाल जलाने का श्रेय जो है वह तिलक को जाता है। किनको जाता है? तिलक को, बाल गंगाधर तिलक को जाता है। अब हम इसके प्रमुख नेता को देखेंगे कि उग्रवादी प्रमुख नेता कौन कौन थे। तो इसमें तो लाल बाल पाल सबसे पहले शामिल होंगे, यानी लाल के मतलब हुआ लाला लाजपत राय, बाल के मतलब हुआ बाल गंगाधर तिलक, और पाल के मतलब हुआ बिपिन चंद्र पाल और अरविंद घोष। ये चारों जो थे वो ये क्या थे? उग्रवादी नेता थे, सॉरी मतलब उग्र राष्ट्रवादी नेता थे। आगे बढ़ेंगे तो उग्र राष्ट्रवाद की उत्पत्ति कैसे हुई? तो उग्र राष्ट्रवाद की उत्पत्ति के पीछे कुछ रीजन रहा होगा। कांग्रेस आम जन जनमानस से बिल्कुल दूर थी, ठीक है। कांग्रेस श्रमिक वर्ग से दूर था, बस वो जो है कुछ वहाँ पे कुछ कुछ एरिया ही सिमट करके सिमट करके रह गया था, वो पूरे पहुँच उनका नहीं था श्रमिक वर्ग तक या जनमानस तक। तो इसी के कारण ये सब जो है उग्रवाद जो उग्र उग्र राष्ट्रवादी जो थे ये चाहते थे कि जो है इसका विस्तार होना चाहिए। फिर क्या था, प्रारंभिक कांग्रेस अराष्ट्रवादी था, ठीक है, वो राष्ट्रवादी के बारे में राष्ट्र राष्ट्र के बारे में उतना नहीं सोचता था। उस समय कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं भी घटी होगी, ठीक है, जिसके कारण उग्र राष्ट्रवाद का उत्पन्न हुआ, जैसे कि मिस्र की स्वतंत्रता, फारस की स्वतंत्रता, टर्की की स्वतंत्रता, ये सब जो है टर्की की स्वतंत्रता। फिर क्या हुआ, जापान से रूस का पराजय हो जाना, ठीक है। फिर अठारह सौ छियानवे में अबिसिनिया ने इटली को हरा दिया। तो ये सब जो है प्रमुख कुछ घटना हुए होंगे जिसके वजह से जो है उग्र राष्ट्रवाद का यहाँ उदय हुआ कि जब इतने छोटे छोटे देश जो हैं बड़े बड़े देश को हरा सकते हैं तो हम लोग जो है मुट्ठी भर अंग्रेज को क्यों नहीं हरा सकते हैं। तो इसी के कारण जो है उग्र राष्ट्रवाद का यहाँ से उदय होता है। फिर आगे हम बढ़ेंगे तो लाला लाजपत राय ने कहा था कि हम रोटी मांगने गए थे और हमको क्या मिला, पत्थर मिला, ठीक है। या किसने कहा था, तो लाला लाजपत राय ने कहा था कि हम रोटी मांगने गए गए थे, पत्थर मिला। फिर आगे देखेंगे कि प्रमुख कुछ घटना हुई थी 1905 से उन्नीस सौ उन्नीस के बीच में। तो चलिए देखते हैं। पहले क्या हुआ कि बंगाल विभाजन 1905 में हुआ, स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत 1906 में हुआ, बहिष्कार आंदोलन 1906 में हुआ, मुस्लिम लीग का गठन 1906 में हुआ, सूरत विभाजन 1907 में हुआ, फिर मार्ले मिंटो सुधार 1909 में हुआ, दिल्ली दरबार का आयोजन 1911 में हुआ, प्रथम विश्व युद्ध 1914 में हुआ, लखनऊ समझौता 1916 में हुआ, होम रूल लीग 1916 में हुआ, रॉलेट एक्ट 1919 में हुआ। फिर देखेंगे जालियांवाला बाग हत्याकांड जो है 1919 में हुआ। तो ये सब जो कुछ घटना थी जो उग्र राष्ट्रवादी के समय में हुआ था। तो चलिए हम लोग एक एक करके इसको पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे बंगाल विभाजन जो कि वर्ष 1905 में हुआ। तो आखिर बंगाल विभाजन क्यों हुआ, इसके पीछे तो कोई रीजन रहा होगा। तो क्यों का मतलब क्या हुआ कि भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा प्रांत था कौन उस समय, बंगाल था, ठीक है। फिर क्या था कि उन्नीस सौ एक, उन्नीस सौ एक के जनगणना के अनुसार बंगाल भारत की लगभग 25% जनसंख्या का जो है वहाँ पे निवास था, ठीक है, बंगाल में, यानी 25% पूरे भारत का जनसंख्या बंगाल में ही था।
फिर देखेंगे तो बंगाल क्रांतिकारियों का गढ़ था, इसके कारण भी चाहते थे अंग्रेज कि इसको जो है तोड़ा जाए। फिर देखेंगे कि जनसंख्या वहाँ बहुत ज़्यादा था, आठ करोड़ के लगभग जनसंख्या था। भारत में उस समय पच्चीस करोड़ जनसंख्या था, तो अकेले जो है बंगाल में आठ करोड़ जनसंख्या था। प्रश्ना तो इससे क्या हो रहा था कि प्रशासनिक कठिनाइयाँ भी उत्पन्न हो रही थी। इसके कारण जो है बंगाल का विभाजन करने का प्रस्ताव पारित किया गया। तो बंगाल के गृह सचिव कौन थे? रिजले थे, इसे भी आप याद रखेंगे। और बंगाल के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन थे? तो लीथ फ्रेजर थे। कौन थे? लीथ फ्रेजर। वाइसराय कौन थे? लॉर्ड कर्जन थे, अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच के बीच में। तो महत्वपूर्ण कुछ जो है तिथि था ये बंगाल विभाजन को लेकर के। तो चलिए इसको देखते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे कि उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच, उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच को जो है विभाजन का प्रस्ताव पेश किया जाता है। बीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच को जो है विभाजन का प्रस्ताव पारित कर दिया जाता है। सात अगस्त जो है उन्नीस सौ पाँच को कलकत्ता में टाउन हॉल में जो है इसकी बैठक होती है। और सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच को क्या होता है कि विभाजन जो है प्रभावी होता है। तो 16 अक्टूबर 1905 के दिन जो है कुछ महत्वपूर्ण दिवस मनाए जाते हैं, जैसे कि शोक दिवस, जन एकता दिवस, मैत्री दिवस, रक्षाबंधन दिवस, ये सब जो है 1905 में जो है बंगाल विभाजन के विरोध में ही मनाया गया। शोक दिवस, जन एकता दिवस, मैत्री दिवस, रक्षाबंधन दिवस, यह किनके सलाह पर मनाया गया? तो यह रविंद्रनाथ टैगोर के कहने पर ही मनाया गया था। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो टाउन हॉल में बैठक के समय सहमति क्या बनी थी कि आगे का कार्यक्रम जो है यहीं पे तय किया जाएगा, स्वदेशी आंदोलन शुरू किया जाएगा और बहिष्कार आंदोलन को भी जो है शुरू किया जाएगा। ठीक है, तो ये सब जो है टाउन हॉल में बैठक में पारित हुआ। फिर क्या हुआ कि कुछ महत्वपूर्ण जो है कथन भी था इसके बारे में कि विभाजन एक निर्मम भूल थी। या किसने कहा था? तो गोखले ने कहा था कि विभाजन जो है यानी बंगाल का विभाजन जो है एक निर्मम भूल है। विभाजन हमारे ऊपर बम की तरह गिरा, यह किसने कहा था? तो यह सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने कहा था। भारत में मेरी दो पत्नियां हैं, मुस्लिम पत्नी मुझे जो है बेहद प्रिय है। किसने कहा था? ब्यूमफोर्ड फुलर ने कहा था। ठीक है, कि मुस्लिम पत्नी जो है मुझे बेहद प्रिय है। आगे फिर देखिए तो भारत का वास्तविक जागरण बंगाल विभाजन के बाद शुरू हुआ, वह किसने कहा? तो यह कथन जो है महात्मा गांधी ने कहा। फिर बंगाल विभाजन हमारे घाव पर नमक की तरह है, यह किसने कहा? गोपाल कृष्ण गोखले ने कहा। चलिए हम देखते हैं मुस्लिम लीग के बारे में। ठीक है, कि मुस्लिम लीग का आखिर गठन कैसे हुआ? तो इसका गठन जो है ढाका में होता है, नवाब सलीमुल्लाह के नवाब सलीमुल्लाह के नेतृत्व में। ठीक है, इसका नाम जो होता है मोहम्मडन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस होता है। ठीक है, पूर्वी बंगाल, बंगाल संयुक्त प्रांत, ये मिला करके जो है मुस्लिम नेता जो है यहाँ राजनीतिक संगठन का गठन करना चाहते हैं। ठीक है, इसके लिए क्या होता है कि इस समय यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि मुस्लिम जो लीग का गठन हुआ तो उस समय जो वाइसराय थे वो लॉर्ड मिंटो थे। कौन थे? लॉर्ड मिंटो थे। सचिव कौन थे? तो डनलप स्मिथ थे।
डनलप स्मिथ थे। तो डनलप स्मिथ ने ही अलीगढ़ कॉलेज के प्रधानाचार्य को, अलीगढ़ कॉलेज के जो प्रधानाचार्य थे अकबोल्ड, उनको जो है पंद्रह सदस्य सदस्यीय शिष्टमंडल गठन करने का, करने को कहा था। इसका नेतृत्व किसने किया था? तो इसका नेतृत्व आगा खान ने किया था, इसे आपको याद रखना है, ठीक है। तो मुस्लिम लीग ने, मुस्लिम लीग जो थे, मुस्लिम लीग ने तीन मांग यहाँ पे रखी थी, ठीक है। प्रथम मांग था पृथक निर्वाचन क्षेत्र का जो है यहाँ पे जो है पृथक निर्वाचन क्षेत्र मुस्लिम के लिए देना चाहिए। फिर विधानमंडल में जनसंख्या के आधार पर प्रतिनिधित्व की मांग भी किया था और हमारे शैक्षणिक संस्थाओं के लिए जो है वित्तीय सहायता चाहिए, या किसने कहा था? मुस्लिम लीग ने कहा था, ठीक है। तो फिर आप आगे देखेंगे तो तीस तीस दिसंबर उन्नीस सौ छः को जो है मुस्लिम लीग का नाम बदल दिया जाता है। इसका पहले नाम क्या होता है? इसका पहले नाम होता है मोहम्मद मोहम्मडन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस, इसे आप याद रखेंगे। फिर इसका नाम चेंज करके तीस दिसंबर उन्नीस सौ छः को क्या किया जाता है? मुस्लिम लीग। यह नाम किसने दिया था? तो आगा खां ने दिया था। आप याद रखेंगे क्योंकि आगा खां जो है यह नाम बार बार पूछा जाता है। चलिए अब हम आगे देखेंगे तो हम बात करेंगे ब्रिटिश हुकूमत का, ठीक है। तो ब्रिटिश हुकूमत का इसके पीछे आखिर क्या विचार था कि हम जो है कांग्रेस का, सॉरी मुस्लिम लीग का गठन करें? तो इसके पीछे इसका कुछ विचार था। विचार ये था कि भारतीय मुसलमानों के बीच ब्रिटिश हुकूमत के प्रति वफादारी पैदा करना था। फिर ब्रिटिश हुकूमत की प्रत्येक नीति का समर्थन करना होगा, जितने भी ब्रिटिश जो है नीति लाएंगे उसको जो है मुस्लिम लीग जो है सपोर्ट करेगी। फिर मुस्लिम लीग को पृष्ठभूमि की चर्चा, मुस्लिम मुस्लिम लीग की पृष्ठभूमि की चर्चा की थी। डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर की पुस्तक इंडियन मुसलमान जो है इसमें लिखा गया था, ठीक है। मुस्लिम लीग की पृष्ठभूमि की चर्चा कहाँ की गई है? डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर की पुस्तक इंडियन मुसलमान में। फिर आगे बढ़ेंगे तो देखेंगे कि मुस्लिम लीग का मुख्यालय जो है वह लखनऊ में था, ठीक है। मुस्लिम लीग का मुख्यालय कहाँ था? तो लखनऊ में था। प्रथम अधिवेशन जो है उसका होता है उन्नीस सौ सात में कराची में, द्वितीय अधिवेशन उन्नीस सौ आठ में अमृतसर में होता है। अब जो है हम लोग कांग्रेस का अधिवेशन उन्नीस सौ छह को यहाँ पर देखने वाले हैं। यहाँ पे क्या हुआ कि उदारवादी जो थे वो चाहते थे कि डॉक्टर रास बिहारी घोष जो है वह कांग्रेस का अध्यक्ष बने और वहीं राष्ट्र राष्ट्रवादी जो तिलक थे वो चाहते थे कि लाला लाजपत राय जो है इसका अध्यक्षता करें। तो फिर क्या हुआ कि मध्यस्थता यह भूपेंद्र नाथ बसु के द्वारा किया गया। भूपेंद्र नाथ बसु ने जो है इसका मध्यस्थता किया तथा नौरोजी को जो है इसका अध्यक्ष बनाया गया। फिर क्या हुआ कि 1906 में दादा भाई नौरोजी जो है कलकत्ता अधिवेशन के अध्यक्ष बने। यहाँ पे जो है चार प्रस्ताव को टोटल पारित किया गया, ठीक है। तो इसमें पहला प्रस्ताव था स्वदेशी, दूसरा था बहिष्कार और तीसरा था स्वराज, यानी स्वराज शब्द जो है दयानंद सरस्वती के दिया द्वारा दिया गया, यह भी आपको याद रखना है। तो तीसरा प्रस्ताव था स्वराज और चौथा था राष्ट्रीय शिक्षा। ये चारों प्रस्ताव जो है यहाँ पे पारित किए गए।
उसके बाद हम लोग देखेंगे सूरत का विभाजन, ठीक है। उन्हें सूरत का विभाजन, जो कि उदारवादी नेता यहाँ पे क्या हुआ था कि नाराज़ थे। बहिष्कार आंदोलन बंगाल तक ही सीमित हो ऐसा चाहते थे उदारवादी लोग, लेकिन क्या हुआ कि उग्रवादी जो थे वो चाहते थे कि इसका जो है आयोजन जो है पूरे देश के स्तर पे फैले, ठीक है। और उदारवादी जो चाहते थे कि यह बंगाल तक ही सीमित हो। तो इसका पहले स्थान जो है वह नागपुर डिसाइड किया गया। फिर क्या हुआ कि इसका स्थान नागपुर से बदल करके सूरत कर दिया गया, जो कि उदारवादी का गढ़ था। तब इसकी अध्यक्षता कर रहे थे रास बिहारी घोष, ठीक है। रास बिहारी घोष सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता कर रहे थे और वहाँ पे अफवाह क्या फैल गया कि जो उपर्युक्त चार प्रस्ताव पारित किए गए थे तो वो चार प्रस्ताव रद्द कर दिए जाएंगे, ठीक है। तो इसी पर क्या होता है कि फिरोज शाह पर जो है वो चप्पल चल जाता है। वहाँ पर जो बैठक होता है वहाँ पर से पीछे से कोई चप्पल चलाता है और फिरोज शाह मेहता पर जो है रास बिहारी घोष के बगल में ही बैठे रहते हैं, उन पर चप्पल जा करके लग जाता है। तो वहीं से क्या होता है कि उग्र राष्ट्रवादी को जो है वहाँ से निष्कासित कर दिया जाता है। तो इसी में जो है सूरत अधिवेशन में क्या हुआ था कि कांग्रेस का विभाजन हो जाता है। अब कांग्रेस का जब विभाजन हो जाता है तो दो खेमा में कांग्रेस बढ़ जाती है, एक नरम दल और दूसरा गरम दल। फिर क्या होता है, कांग्रेस की टूट का अंग्रेजों ने जो है बिल्कुल फ़ायदा उठाना शुरू कर दिया कि जो जितने भी अब गरम दल के नेता थे उनको क्या कर दिया कि अब पकड़ करके वो जेल में डालना शुरू कर दिया, क्योंकि अब उनको पता चल गया कि नरम दल तो ये है, नरम दल तो हमारे प्रति जो है अनुनय विनय के ही नीति रखेगा, लेकिन गरम दल जो है उसको जो है यहाँ पर से राजनीति से साइड करना चाहिए। तो फिर क्या होता है कि तिलक जो है, तिलक जो है, तिलक को क्या करता है कि तिलक को तिलक जो है मराठा या केसरी पत्रिका में लेख को लेकर के जो है उन पर जो है मुकदमा यानी देशद्रोह का मुकदमा चलाता है, ठीक है। मराठा और केसरी जो उनका पत्रिका था उनमें वो कुछ लेख लिखे थे, इसको लेकर के क्या किया था कि देशद्रोह का उन पर मुकदमा चलाया गया था, ठीक है। तथा छः वर्ष जो है मांडले जेल में उनको रखा गया 1908 से 1914 के बीच में। मांडले जेल कहाँ है? तो वह म्यांमार में है, इसे आप याद रखेंगे। फिर दूसरा जो गर्म दल के नेता थे वो लाला लाजपत राय थे, तो उनको विदेश वो, वो विदेश चले गए। फिर तीसरा बिपिन चंद्रपाल थे, तो बिपिन चंद्रपाल क्या किए कि वो संन्यास ले लिए राजनीति से, ठीक है। और चौथा जो अरविंद घोष थे तो उनको जो है अलीपुर बम कांड में जो है जो है उनको जेल कर दिया गया था, ठीक है। तो इसका जो बेल करवाए थे अरविंद घोष को, वो इनके वकील सी आर दास थे, वो इनको बेल दिलवाए थे, आप इसे भी याद रखेंगे। तो इस प्रकार क्या हुआ कि पूरे वो जो है गरम दल के जितने भी उग्रवादी नेता थे सारे को वो क्या किया, तहस नहस कर दिया। फिर आगे बढ़ते हैं तो 1908 देखेंगे तो 1908 में क्या होता है कि बंगाल में जो है किंग्सफोर्ड ने क्रांतिकारियों का दमन किया। इससे जो है 1908 ईस्वी में क्या हुआ कि किंग्सफोर्ड जो था, किंग्सफोर्ड ने क्रांतिकारियों जो क्रांतिकारियों का दमन कर दिया। इससे इनको जो है इनाम स्वरूप क्या किया गया कि मुजफ्फरपुर का जज बना दिया गया, ठीक है, मुजफ्फरपुर का जज बना दिया गया। तो यहीं पर जो है मुजफ्फरपुर में ही जो है किंग्सफोर्ड पर हमला कर दिया जाता है प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस के द्वारा। तो यहाँ पे फिर क्या होता है कि प्रफुल्ल चाकी जो है वो स्वयं को गोली मार करके यहीं पे आत्महत्या कर लेते हैं, ठीक है।
मतलब स्वयं को गोली मार करके ही आत्महत्या कर लेते हैं। और खुदीराम बोस जो हैं वह क्या करते हैं कि बैनी रेलवे स्टेशन से उनको गिरफ्तार किया जाता है। बैनी रेलवे स्टेशन जो है वो कहाँ है? वह जो है पूसा बिहार में है। इसे भी आप याद रखेंगे। खुदीराम बोस को यहीं से गिरफ्तार किया जाता है और उनको फांसी की सज़ा दिया जाता है मुजफ्फरपुर सेंट्रल जेल में। अब जो है मुजफ्फरपुर सेंट्रल जेल का नाम बदल करके क्या रखा गया है? तो खुदीराम बोस सेंट्रल जेल रखा गया है। इसे भी आप याद रखेंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो उन्नीस सौ नौ का मार्ले मिंटो सुधार, उन्नीस सौ नौ का मार्ले मिंटो सुधार को देखेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे कि भारतीय राष्ट्रीय यहाँ जो है भारतीय परिषद अधिनियम पारित किया गया उन्नीस सौ नौ में, जो कि मार्ले जो थे उस समय भारत के राज्य सचिव थे और मिंटो जो थे वो भारत के वायसराय थे। यहीं पर जो है पृथक निर्वाचन की व्यवस्था शुरू की गई थी मॉर्ले मिंटो सुधार के द्वारा ही। ठीक है, मॉर्ले मिंटो सुधार ने हमारा जो है सर्वनाश कर दिया। यह किसने कहा था? यह महात्मा गांधी ने कहा था कि मॉर्ले मिंटो सुधार ने हमारा सर्वनाश कर दिया है। उसके बाद फिर दिल्ली दरबार का आयोजन होता है। ब्रिटेन में शासन, शासक जब भी बदलता था तो इंडिया में क्या होता था कि दिल्ली दरबार का आयोजन किया जाता था। ठीक है, तो भारत में शाही आयोजन आयोजन होता था, उसे दिल्ली दरबार कहते थे। तो 12 दिसंबर 1911 को जो है दिल्ली दरबार हुआ, वहीं पे जॉर्ज पंचम और रानी मैरी जो है वह उपस्थित हुई। ठीक है, और वाइस राय वहाँ पे उस समय कौन थे? तो वाइस राय लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय थे। वाइस राय लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय थे। राजधानी जो है यहीं पे कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित करने का प्रस्ताव पारित किया गया और अरुणडेल समिति की अनुशंसा पर जो है बंगाल विभाजन जो है यहीं पे रद्द कर दिया गया। तो आपसे पूछा जाएगा कि बंगाल विभाजन कब रद्द किया गया था? तो उन्नीस सौ ग्यारह में किया गया था अरुणडेल समिति की अनुशंसा पे, इसे आप याद रखेंगे। चलिए अब आगे देखते हैं। तो बंगाल का जो है पुनर्गठन किया गया, बिहार अलग कर दिया गया, सॉरी बंगाल अलग कर दिया गया और बिहार और उड़ीसा को जो है सम्मिलित रूप से एक अलग प्रांत घोषित कर दिया गया, जो कि एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को किया गया। यह घोषणा कब किया गया था? यह घोषणा उन्नीस सौ ग्यारह में किया गया, लागू हुआ उन्नीस सौ बारह में। यहीं पर भी जो है उन्नीस सौ ग्यारह में ही जो है दिल्ली को राजधानी भी बनाया गया। चलिए अब आगे देखते हैं। तो हार्डिंग बम कांड क्या हुआ था, जो कि दिल्ली षड्यंत्र केस से केस से ही जुड़ा हुआ था। हार्डिंग बम कांड या दिल्ली षड्यंत्र, तो घटना कब था का था? तो यह दिसंबर उन्नीस सौ बारह का ही था। लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय पर चांदनी चौक पर, चांदनी चौक जो दिल्ली में है वहाँ पे बम फेंका गया, ड्राइवर को जो है बम लग गया। ठीक है, इसमें क्या हुआ कि तेरह लोग जो थे वह गिरफ्तार किए गए। ठीक है, तेरह लोग जो है इसमें गिरफ्तार किए गए। उसमें कुछ थे जैसे कि अमीचंद्र, बालमुकुंद, अवध बिहार, अवध बिहारी, ठीक है, दीनानाथ जो थे वो धोखा दे दिए थे। किसको? दीनानाथ, दीनानाथ जो थे वो उनको भी गिरफ्तार किया गया था, लेकिन दीनानाथ क्या थे कि धोखा दे करके वो सरकारी गवाह बन गए थे। ठीक है, वाइसराय लॉर्ड हार्डिंग के द्वितीय के पक्ष में। फिर आगे देखेंगे, प्रथम विश्व युद्ध होता है उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह के बीच में।
तब जब प्रथम प्रथम विश्व युद्ध होता है तो ब्रिटेन, फ्रांस, इटली, रूस, जापान और यूएसए एक तरफ होता है, दूसरे तरफ जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी, ऑटोमन साम्राज्य यानी तुर्की जो था, जो ये थे, ये सब जी, जब जीत गए तो ऑटोमन साम्राज्य यानी तुर्की का, का जो था खलीफा, उनको जो है हटा दिया गया। यहाँ पे भारत में जो है स्वशासन की मांग शुरू की गई, लखनऊ समझौता हुआ। फिर मुस्लिम लीग ने आईएनसी को यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस को सहयोग करने की को कहा कि भाई इस पे जो है हमें हमें सहयोग कीजिए, ठीक है। तो फिर आगे क्या होता है कि होम रूल लीग की शुरुआत होती है। होम रूल लीग जो है एक आयरिश शब्द है। होम रूल लीग क्या है? एक आयरिश शब्द है। होम रूल होम रूल का मतलब होता है स्वशासन, ठीक है। तो आयरिश नेता रेडमंड ने जो है पहली बार होम रूल लीग की जो है स्थापना किया था। रेडमंड जो है आयरिश नेता रेडमंड पहली बार होम रूल लीग की स्थापना किया था। फिर आगे देखेंगे तो भारत में होम रूल लीग की स्थापना एनी बेसेंट ने किया था और दूसरा बाल गंगाधर तिलक ने किया था। तो ये दोनों जो थे भारत में होम रूल लीग की स्थापना करते हैं। आगे फिर क्या था, इसका उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य था भारत में स्वशासन की प्राप्ति करना। तिलक का होम रूल लीग क्या था? तो तिलक तिलक का जो होम रूल लीग था वह शुरुआत अप्रैल 1916 में होता है। इसका मुख्यालय पूना में होता है। अध्यक्षता इसको जो, इसके अध्यक्ष जो हैं वो जोसेफ वशिष्ठ थे और सचिव इसके कौन थे? तो इसके सचिव जो थे एन सी केलकर थे। और प्रचार प्रसार और पत्रिका जो था इसका मराठा था और केसरी था, ठीक है। तो इनका जो है मराठा और केसरी पत्रिका था। उद्देश्य इसका क्या था? तो इसका उद्देश्य जो था वह था भारत में स्वशासन की स्वशासन स्थापित करना। और जो तिलक का जो क्षेत्र था वह था महाराष्ट्र, कर्नाटक, बॉम्बे और मध्य प्रांत, ठीक है। तो बॉम्बे छोड़ करके बाद बाकी पूरे इंडिया में जो है इनका शाखा था। फिर आगे देखेंगे एनी बेसेंट का होम रूल लीग, तो इनके इसका शुरुआत जो है दिसंबर 1916 में होता है। इसका मुख्यालय अडियार मद्रास में था। अध्यक्ष इसके एनी बेसेंट थे और सचिव इसके जॉर्ज अरुण डेल थे, ठीक है। प्रचार प्रसार ये जो अपने पत्रिका कौन से इनका पत्रिका के माध्यम से करते थे? तो कॉमन बिल और न्यू इंडिया, जो कि एनी बेसेंट की पत्रिका है। और क्षेत्र का जो था संपूर्ण भारत में था, तिलक के क्षेत्र को छोड़ करके। फिर तिलक जो है यहाँ पे स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा। भारत उस बेटे की तरह है जो अब जवान हो चुका है और उसके पालक पालक को चाहिए कि उसका वाजिब हक उसे दे, अन्यथा भारतीय भारत की जनता को उसका हक लेना आता है। यह किसने कहा था? तो ये बाल गंगाधर तिलक ने कहा था। तिलक तिलक के होम रूल होम रूल पर जो है मुकदमा हो गया, तो उसकी पैरवी मोहम्मद अली जिन्ना तथा एनी एस एन सी केलकर ने की थी। गोपाल कृष्ण गोखले ने इसका विरोध किया था और सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के सदस्यों को होम रूल लीग के सदस्य बनने की अनुमति नहीं दी थी। यानी गोपाल कृष्ण गोखले जो थे वो होम रूल लीग के जो है विरोध में थे। फिर देखेंगे कि अमेरिका से, अमेरिका में होम रूल लीग 1915 में लाला लाजपत राय ने शुरू किया था। अमेरिका में जो है 1915 में होम रूल लीग की शुरुआत कौन किया था? तो लाला लाजपत राय ने किया था। और लंदन में होम रूल लीग 1912 में डी ग्राहम पोल ने किया था, ठीक है, इसे भी आप याद रखेंगे। उसके बाद फिर होता है लखनऊ समझौता जो कि 1916 में होता है।
इसके अध्यक्ष अंबिका चरण मजूमदार होते हैं, ठीक है। लखनऊ समझौता के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो अंबिका चरण मजूमदार होते हैं। कांग्रेस और मुस्लिम लीग में समझौता होता है मोहम्मद अली जिन्ना और तिलक के बीच में। कांग्रेस ने मुस्लिम लीग की पृथक निर्वाचन क्षेत्र की मांग को जो है क्या करती है? स्वीकार कर लेती है। इसका विरोध जो है मदन मोहन मालवीय कर, करते हैं, ठीक है। इस अधिवेशन का जो है विरोध करते हैं। नरम दल और गरम दल में समझौता होता है एनी बेसेंट और तिलक के तिलक के सहयोग से, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं लखनऊ समझौता में। फिर यहाँ फिर क्या होता है, चंपारण का एक किसान जो कि राजकुमार शुक्ल जो थे वो पहले किसान बने जिन्होंने कांग्रेस के मंच से संबोधन किया 1916 के ही अधिवेशन में। फिर देखेंगे पटना विश्वविद्यालय अधिनियम एक्ट यहीं पे पारित हुआ था, इसे भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं तो राजकुमार शुक्ल सरदार पटेल से मिलने के लिए यहाँ पर आए थे, ठीक है। यहाँ पर जो है राजकुमार शुक्ल जो थे वह सरदार पटेल से मिलने के लिए आए थे। गांधी जी को चंपारण जाने के लिए नियुक्त किया गया था, वह यहीं पे यही अधिवेशन में किया गया था 1916 के ही अधिवेशन में। फिर एनी बेसेंट तथा तिलक का होम रूल लीग 1918 या 1919 में जो है मिल गया, यानी मर्ज हो गया दोनों का जो है होम रूल लीग यहीं पे। फिर आगे देखेंगे रॉलेट एक्ट 1919 आता है। तो 17 दिसंबर 1917 को हाईकोर्ट के जज सर सिडनी रॉलेट जो है उनके अध्यक्षता में एक जाँच कमेटी बैठती है, ठीक है, जो कि 1918 में रिपोर्ट देती है। क्या कहती है कि कड़े कानून बनाए जाना चाहिए। क्या किया जाना चाहिए भारत में? कड़े कानून जो है बनाने बनाए जाने चाहिए प्रेस को लेकर के। तो रिपोर्ट के आधार पर नया कानून बना। द उस उस कानून का नाम क्या था? The anarchical and and revolutionary crime act, the anarchical and revolutionary crime act, यह जो है एक कानून बनाया गया। इसको बोला जाता है शॉर्ट फॉर्म में रॉलेट एक्ट, ठीक है। फिर देखेंगे कि दंडाधिकारी दंडाधिकारी जो थे शक के आधार पर किसी को भी गिरफ्तार जो है कर सकते थे इस एक्ट के माध्यम से। इसको काला कानून भी कहा जाता था। बिना अपील, बिना वकील और बिना दलील का भी कानून इसको कहा जाता था। यह कानून अनुचित, स्वतंत्रता विरोधी और मूल अधिकारों की हत्या करने वाली थी। यह किसने कहा था? यह कहा था महात्मा गांधी ने। अब सत्याग्रह सभा का आयोजन होगा तथा देशव्यापी हड़ताल होगा। यह किसने कहा था? यह महात्मा गांधी ने कहा था। कानून के विरोध में, किसके विरोध में? कानून के विरोध में। स्वामी श्रद्धानंद जो है दिल्ली में रॉलेट एक्ट का विरोध किया था। स्वामी श्रद्धानंद जो थे वह दिल्ली में जो है रॉलेट एक्ट के विरोध किए थे। पंजाब में कौन किए थे? पंजाब में जो है उस समय व्यापक पैमाने पर विरोध हो रहा था, ठीक है। गांधी को हरियाणा के पलवल में गिरफ्तार कर बॉम्बे भेज दिया गया, ठीक है। गांधी जो है जो पंजाब आ रहे थे तो उनको जो है हरियाणा के पलवल में गिरफ्तार करके बॉम्बे भेज दिया। फिर क्या हुआ पंजाब में? पंजाब में जो है सत्यपाल मलिक और सैफुद्दीन किचलू, सत्य ये दो नाम याद रखने हैं आपको, सत्यपाल मलिक और सैफुद्दीन किचलू। पंजाब के लेफ्टिनेंट गवर्नर माइकल ओडायर, कौन था उस समय? माइकल ओडायर। और सेना का कमांडर कौन था? रेनिगल्ड ओडायर। डायर। यहाँ पे ध्यान रखना है, एक एक जो है पंजाब का लेफ्टिनेंट गवर्नर माइकल ओडायर और सेना का कमांडर रेनिगल्ड ओडायर था।
तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस के बैसाखी का पर्व था उस समय, और क्या हुआ कि सरकारी आंकड़े के अनुसार जो है तीन सौ उन्यासी लोग यहाँ पे मारे गए थे, ठीक है। और लगभग एक हज़ार लोग जो है जो है मतलब ऐसे लगभग एक हज़ार लोग मारे गए थे और सरकारी आंकड़ा तीन सौ उन्यासी का था। उद्यम सिंह ने 1940 में माइकल ओ डायर को लंदन जाकर गोली मार दी, ठीक है। ये क्यों हुआ था? तो ये जो है जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में हुआ था। जालियांवाला बाग हत्याकांड में जो ये सैफुद्दीन किचलू थे, यहाँ पे ध्यान देंगे सत्यपाल मलिक और सैफुद्दीन किचली जो थे वो शांति तरीके से बैठ करके जो है सभा का आयोजन कर रहे थे, ठीक है। तो वहीं पे क्या करता है कि जो ये है डायर जो है माइकल ओ डायर, ठीक है, तो माइकल ओ डायर जो है वो यहाँ पे पंजाब का लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं, वो आदेश देते हैं कि जो है गोली चलाओ, ठीक है। तो वहाँ पर जो है गेट बंद करके जालियांवाला बाग हत्याकांड में अंधाधुंध गोली चलाई जाती है, जिसके कारण जो है लगभग हजारों लोग जो लोग जो हैं वो मारे जाते हैं। और सरकारी आंकड़े के अनुसार उसमें जो है तीन सौ उन्यासी लोग को दर्शाया जाता है। तो यहीं पे जो है उद्यम सिंह जो है शपथ लेते हैं कि मैं जो है वही वही जो जालियांवाला जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था उसी में एक बच्चा बच गया था, वह थे उधम सिंह। और उधम सिंह जो है ये सब चीज़ को अपने आंखों से देखे थे और वो शपथ लिए थे कि माइकल ओ डायर को मैं जो है मार करके ही रहूँगा। तो 1940 में माइकल ओ डायर को लंदन में जा कर के उधम सिंह ने गोली मार दिया था। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि जो है इसके कारण जो है जलियांवाला बाग हत्याकांड के कारण वापस कर दिया था। शंकरन अय्यर ने क्या किया था कि वायसराय की कार्यकारिणी परिषद से इस्तीफा दे दिया था। और सी एफ एंड्रूज जो है दीनबंधु जो है, जिनको दीनबंधु के नाम से भी जाना जाता है, जानबूझकर की गई क्रूर हत्या कहा था इसको, ठीक है। सी एफ एंड्रूज ने जो है जिनको दीनबंधु कहा जाता है, जानबूझकर की गई हत्या कहा था। मॉन्टेग्यू ने भारत के राज सचिव निवारक हत्या कहा था। मॉन्टेग्यू जो है इसको निवारक हत्या कहा था। डेविड कैमरॉन ब्रिटिश इतिहास की शर्मनाक घटना कहा था। डेविड कैमरॉन ने इसके इसके लिए जो है जांच समिति का गठन किया गया था। जालियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जांच समिति का गठन किया गया था, जिसका नाम था हंटर कमीशन, ठीक है। इसमें कुल आठ सदस्य शामिल थे। इसमें से जो है पांच अंग्रेज थे और तीन भारतीय थे। तीन भारतीय में चिमनलाल सीतलवाड़, सुल्तान अहमद खां और जगत नारायण जो है इसमें शामिल थे। तो यह रिपोर्ट जो है 1920 में आता है। तो रिपोर्ट जब आता है तो क्या कहा जाता है उसमें कि थोड़ा ज़्यादा बल का प्रयोग किया गया था, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे क्या कहा गया था कि थोड़ा ज़्यादा बल का प्रयोग किया गया था। इसमें जो है कांग्रेस की भी एक जांच समिति बैठी गई थी, बैठाई गई थी। तो कांग्रेस का जो जांच समिति था उसका नाम था तहकीक तहकी तहकीकात समिति। कौन सा समिति? तहकीकात समिति, जो कि जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए ही कांग्रेस की तरफ से बनाई गई थी। तो इसके अध्यक्षता कौन कर रहे थे? तो इसके अध्यक्षता मदन मोहन मालवीय कर रहे थे। या सदस्य इसमें कौन कौन थे? गांधी जी थे, स्वयं रिपोर्ट को लिखा था गांधी जी ने, और सी आर दास, मोतीलाल नेहरू, अब्बास तैयब जी जो थे इसके सदस्य थे।
चलिए अब आगे देखते हैं अनुशंसा। अनुशंसा क्या आया हुआ कि हंटर कमीशन के रिपोर्ट की आलोचना की गई। माइकल ओ डायर जिम्मेदार इसका ठहराया गया माइकल डायर को। अब मारे गए परिवार के लोगों को सहायता, आर्थिक, सरकारी नौकरी और बच्चों की शिक्षा देने के लिए इसमें कहा गया था। ठीक है, तो ये सब जब पूरा नहीं किया गया उसके बाद फिर क्या होता है कि खिलाफत आंदोलन की शुरुआत होती है। अब हम लोग देखेंगे खिलाफत आंदोलन को। तो खिलाफत आंदोलन जो कि उन्नीस सौ उन्नीस सौ उन्नीस सौ चौबीस के बीच में इसका शुरुआत होता है। इसके कारण क्या होता है कि प्रथम विश्व युद्ध जो कि 1914 से 1918 के बीच में बीच में चलता है, ब्रिटिश वर्सेस तुर्की के बीच में, ठीक है ना, जो कि ऑटोमन साम्राज्य के विरुद्ध चलता है। तो 10 अगस्त 1920 को जो है सेमवर्स की संधि होती है। किसकी? सेमवर्स की संधि होती है। और यहाँ पे खलीफा का जो पद है उसको समाप्त कर दिया जाता है। खलीफा का पद समाप्त किया जाता है तो मुस्लिम जो भी हैं इंडिया के, वे लोग जो सोचते हैं कि यह खलीफा का पद का अपमान किया गया है, तो इसको बदला लेने के लिए जो है खिलाफत आंदोलन की शुरुआत करते हैं। या अली बंधु जो है शौकत अली और मोहम्मद अली हैं, इसमें जो है अग्रणी भूमिका निभाते हैं। तो अली बंधु खिलाफत आंदोलन की शुरुआत करते हैं और अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी का बैठक किया जाता है, जो कि दिल्ली में सितंबर उन्नीस सौ उन्नीस सौ दिल्ली में जो है इसका बैठक किया जाता है। और इसके अध्यक्ष जो होते हैं खिलाफत आंदोलन के, वह होते हैं महात्मा गांधी, ठीक है। और इसके सदस्य की बात करें तो इसका सदस्य होता है अली बंधु, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, हकीम अजमल खां और अब्दुल बारी। ये सब जो हैं अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी के अध्यक्ष बनते हैं, सॉरी सदस्य बनते हैं और महात्मा गांधी इसके अध्यक्ष बनते हैं। इसका उद्देश्य क्या होता है? तो इसका उद्देश्य एकमात्र होता है कि खलीफा के पद को जो है पुनर्स्थापित करना था। 1920 में क्या होता है कि जून 1920 में जो है इलाहाबाद में इसका बैठक होता है। खिलाफत आंदोलन असहयोग आंदोलन में क्या होता है कि विलय कर दिया जाता है। 1920 में इलाहाबाद अधिवेशन में क्या करता है कि इस, इसके सॉरी बैठक होता है इसमें 1920 में, और इसके जो है खिलाफत आंदोलन और असहयोग आंदोलन को इसमें विलय कर दिया जाता है। फिर देखेंगे 1920 में क्या होता है कि जून 1920 में जो है बैठक होता है इलाहाबाद में और खिलाफत आंदोलन असहयोग आंदोलन में जो है विलय कर दिया जाता है। 17 अक्टूबर जो है खिलाफत दिवस के रूप में मनाया जाता है 17 अक्टूबर को। यह जो है दिवस 1919 से जो है मनाना शुरू किया गया था। स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन, ठीक है, प्रतिकार इसका बंगाल विभाजन के रूप में हुआ था। और 7 अगस्त 1905 को कलकत्ता के टाउन हॉल में बैठक हुआ। इसके अध्यक्ष जो थे वह रविन्द्रनाथ टैगोर थे। और इसमें कहा गया था कि याचना नहीं, आर्थिक रूप से जो है इसमें जो है बहुत सारा जो है नुकसान किया गया, नुकसान हुआ था, ठीक है। फिर देखिए स्वदे स्वदेशी का विचार जो है कृष्ण कुमार मित्र के मन में आया था, या अपने पत्र जो है संजीवनी में इसको छापे थे। तो यहाँ से पूछा जाता है कि स्वदेशी का विचार सबसे पहले किसने दिया था, तो कृष्ण कुमार मित्र ने दिया था, मिश्र ने दिया था, सॉरी। फिर देखेंगे इसका कार्यक्रम, तो कार्यक्रम क्या था, तो पहला कार्यक्रम था विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, ठीक है, कपड़ा, साबुन, माचिस, मादक पदार्थ, स्कूल, सरकार, उपाधि का बहिष्कार, ठीक है, स्वदेशी उद्योग की बढ़ोतरी हो, यानी स्वदेश के जितने भी वस्तु हैं उसका बढ़ोतरी हो और विदेशी वस्तु का बहिष्कार हो। बंगाल में एक जो है केमिकल फैक्ट्री खुली थी आचार्य पीसी राय के सहयोग से, ठीक है। फिर देखेंगे कि हमारा उद्देश्य क्या था कि आत्मनिर्भर भिक्षावृत्ति नहीं, या किसने कहा था, तिलक ने कहा था कि हमारा उद्देश्य जो है आत्मनिर्भरता है, भिक्षावृत्ति नहीं। सबसे ज़्यादा प्रभावित कपड़ा उद्योग का यहाँ पे हुआ था, ठीक है, इसे भी आप याद रखेंगे। अमार सोनार बांग्ला जो है इसी समय रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया और गाया गया, लिखा गया। फिर देखेंगे क्लाइकल सर्कुलर, बंगाल के मुख्य सचिव थे जो आर डब्ल्यू क्लाई जो थे वो सभी डीएम को चिट्ठी लिखे थे कि सभी डीएम को चिट्ठी लिखे थे कि स्कूल कॉलेज जो है, ठीक है ना, वो उसमें जो है बच्चे की उपस्थिति को बढ़ाया जाए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या किए थे कि बच्चे जो है स्कूल जो है युवा वर्ग स्कूल का जो है बहिष्कार कर रहे थे। फिर क्या हुआ 1906 के अधिवेशन में स्वदेशी आंदोलन का यहाँ से शुरुआत होता है, बहिष्कार आंदोलन शुरुआत किया जाता है और स्वराज शब्द को यहाँ दिया जाता है और राष्ट्रीय शिक्षा को बढ़ावा देने की बात कही जाती है, ठीक है। और ये जो आंध्र प्रदेश है, आंध्र प्रदेश में इसको वंदे मातरम आंदोलन भी कहा जाता है, वंदे मातरम आंदोलन, जो कि क्रांतिकारियों का जो है वंदे मातरम क्रांतिकारियों का गीत भी बन गया था वंदे मातरम, ठीक है। तो जो है आंध्र प्रदेश में वंदे मातरम आंदोलन कहा जाता था इसको। फिर आगे देखेंगे स्वदेशी आंदोलन को, फिर देखेंगे कि राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना 1906 में की जाती है। भारत का पहला कॉलेज जो है बी एन कॉलेज बना था, ठीक है। Bengal national college, Bengal national college जो कि उसकी स्थापना 1906 में की गई थी, प्रथम प्रिंसिपल अरविंद घोष बने थे। स्वदेशी या बहिष्कार आंदोलन, आंध्र प्रदेश में वंदे मातरम आंदोलन इसको कहा जाता था, ठीक है। महाराष्ट्र में इसको तिलक, महाराष्ट्र में जो है तिलक ने इसका नेतृत्व किया था। पंजाब में लाला लाजपत राय ने इसका नेतृत्व किया था। दिल्ली में सैयद, सैयद हैदर रजा ने किया था। मद्रास में चिदम्बरम पिल्लई या पिल्लई ने किया था, ठीक है। फिर यहाँ पे देखेंगे H W navy नेविनेशन नेविनेशन ब्रिटिश पत्रकार थे, ठीक है। एच डब्ल्यू नेविनेशन जो है ब्रिटिश पत्रकार थे, वह जो है स्वदेशी या बहिष्कार आंदोलन के लिए the new spirit of India book लिखे थे, ठीक है। कौन? एच डब्ल्यू एच डब्ल्यू नेविनेट नेविनेशन ने। फिर आगे देखेंगे रविन्द्रनाथ टैगोर ने जो है वह अमार सुनार बांग्ला गीत लिखा, ठीक है, जो कि बांग्लादेश का जो है वह राष्ट्रीय गीत भी बन गया। तो दोस्तों इस प्रकार जो है अब हम गांधी युग का शुरुआत जो है अगले वीडियो में करेंगे, तो यहाँ से जो है आपको और मज़ा आएगा आधुनिक भारत के इतिहास को पढ़ने को। तो इस वीडियो को भी आप ज़रूर देखिएगा। चलिए इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यदि वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों से शेयर कीजिए ताकि उनको भी इसका फ़ायदा हो। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए।